इस समय प्रदूशन दिल्ली में बहुत जादा है, सिवियर है, ग्रैब 3 लग चुका है, वाइकल्स का एंट्री और बीएज 3, बीएज 4 वाइकल्स पे बैन, इस तरह के कतिविदियां चल रहे हैं, बिकाज प्रदूशन का लेवल बहुत जादा सिवियर है, वेरी वेरी हजाडरस टू दा हिूमन हेल्थ, तो ऐसे में रेस्परेटरी इल्निस के पेशेंट्स का नंबर काफी बढ़ जाता है, जो एस्थमेटिक्स हैं, वो इस तरह से धुए में नहीं सास ले पाते हैं, उनका कंजेशन बढ़ जाता है, जो COPD के पेशेंट्स हैं, इंटरस्टीशे लंग डिजीज के पेशेंट्स हैं, तो इनका नंबर काफी बढ़ जाता है, दूसरा सर्दियों में वारल इंफेक्शन भी नहीं आते हैं, फ्लू वैक्स आते हैं, जो लोग फ्लू का वैक्सिन नहीं लगवाते हैं, तो फ्लू के नंबर भी इस समय हमारे सामने आ रहे हैं, फ्लू केसिस के काफी पेशेंट्स आते हैं, और अगर लंग्स वीक हों, हाट पेशेंट हों, डाबेटिक हों, तो फ्लू भी उस पे जाधा वार करता है, और इम्मुनिटी कम होने के विज़ा से, ऐसे पेशेंट्स में फ्लू से निमोनिया भी हो सकता है, जी, सिर्ड कितने पेशेंट्स हो गए हैं, तो फ्लू इन दे सोसाइटी दीस देस, तो नमबर तो डेफिनिटली आप देखी रहे हैं कि बड़ा है, कौन-कौन से मेजर सिंटम साप देखते हैं पेशेंट में, रेस्परेटरी फिजीशन होने की विजर से मेरे पास ज्यादा तो रेस्परेटरी सिंटम्स के ही मरीज आते हैं, सांस फूलना, चाती में दर्द होना, चाती में खिचाव होना, और जुकाम, continuous जुकाम लगने के बाद फिर चेस्ट के सिंटम्स का डेवलप हो जाना, यह प्रॉमिनेंट पेशेंट्स हैं, निमोनिया के भी पेशेंट्स का नंबर इस समय काफी है जो उपेडी में टेंडेंस में दिखते हैं, इसमें चाती के X-ray में patch of pneumonia नजर आता है, high fever होता है और कर बार बल्गम में बलड आना शुरू हो जाता है। सिंटम्स भी कुछ बदले हैं या जादा सी ऐसे की COVID का रूप बदल रहा है, नया variant आ रहा है तो? अभी बहुत जादा पेशेंट्स तो COVID के हमारी उपेडी में नहीं नजर आ रहे हैं तो परन्तु सिंटम्स वाइरस के बदल सकते हैं, तो वाइरस कई बार जो है बिना बुखार के भी just chest congestion, chest pain और breathlessness के साथ भी present करता है, joint pains, body aches sometimes, और कई बार इतना तेज बुखार नहीं होता है, तो symptom may vary, जब भी कोई abnormal feel हो किसी को भी अपने symptom बढ़ते नजर आएं तो डॉक्टरी सिला लेना बहुत जरूरी है, जो नॉमिनल कोविट पेशेंट का बीच में नजर आते हैं, उनके कोई symptom ज़्यादा नजर नहीं आते हैं, precaution के लिए admit भी किया जाता है, परन्तु कोविट की वज़ा से अभी कोई fatal case नहीं नजर आया है, मुझे at least, मेरे hospital में, मेरे अंडर कोई भी इस तरह का नहीं पेशेंट आया, जो कोविट की वज़ा से जिसकी जान को खत्रा हुआ हूँ, फिलहाल है. अभी कितने हैं अगर इसकी कोई जान करी होगा? हमारे unit में तो भी नहीं है, परन्तु बहुत जादा ऐसे hospital में भी मेरे खहल से ऐसा कोई नहीं महाल COVID का, बट प्रिकॉशन लेना चाहिए जिस तरह से number of cases बढ़ रहे हैं पुरा इंडिया में, तो इस बेटर तो बी वेरी केरफूल, यह एक कम्मुनिकेबल डिजीस है, एक से दूसरे में होती है तो यह ना पहले तो बेटर है. अभी जैसे कि आप chest medicine specialist step, किस stage में आप suggest करते हैं कि उनको COVID test कराना है? किसी भी प्रकार का बुखार जो तीन दिन से नहीं तूटरा with respiratory symptoms और अगर किसी को pre-morbid conditions हैं जैसे डायबेटीक, cardiac problem या lung problem है, तो ऐसे में COVID test करवाने से better रहेगा क्योंकि अगर हम पहले पांच दिन के अंदर antiviral का dose लेंगे तो शायद यह जल्दी इसके side effects को जो इसके bad effects है, pneumonia उसको हम control कर सकेंगे. फीवर आपने पीजर बता है, अगर फीवर नहीं खत्म हो रहा है, फीवर नहीं जा रहा है, सास के symptom आने लग गए है, खासी हो रही है, चेस्ट में दर्द होना शुरू हो गया है, और oxygen saturation कम हो रही है, तो तुरंत जो है वो उसको viral fever से हटके सुचना चाहिए, कि यह चैद म अधा, social distancing, बहुत ज़ादा, overcrowded जगह में party करना, क्योंकि हवारा देश अब, you know, connected है, कोई भी, किसी भी शेत्रे से, एक दूसरे से, आके मिल सकता है, तो यह विमारी फेट बहुत जल्दी फेलती है, तो crowding ना करें, social distancing maintain करें, hand hygiene, sanitization, mask का इस्तमाल.